अब जो है सबसे पहले जो है वो आप इन एलिमेंट्स को जो है वो इस तरीके से लिख लें, ठीक है, स्कैंडियम से लेके जिंक तक और यट्रियम से लेके कैडमियम तक, लेंथेनम से लेके मरकरी तक, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है, मैं जिसे आपको सिखाऊँगा आपने उसको इसको वैसे ही याद रखना है, ठीक है, क्योंकि थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है एक्सेप्शनल कॉन्फ़िगरेशन को जो है वो आपको पहचानना कि कहाँ पे एक्सेप्शनल कॉन्फ़िगरेशन आएँगे, ठीक है। तो मैं फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ट्रांजिशन सीरीज पे ज़्यादा फोकस करूँगा। तो देखिए इसमें जो है वो आपको मालूम है कि सबसे पहले जो है वो एक्सेप्शनल कॉन्फ़िगरेशन जो है वो आपको कहाँ पे मिलेगी, क्रोमियम पे मिलेगी, ठीक है। और उसके बाद फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज में नेक्स्ट जो एक्सेप्शन मिलेगी वो आपको कहाँ पे मिलेगी, कॉपर में मिलेगी। इसको मैंने रेड पेन से जो है बॉक्स के फॉर्म में बना दिया, ठीक है। तो ये जो रेड कलर में मैंने बॉक्स के फॉर्म में बनाया, आपको यहाँ पे हंड्रेड परसेंट पता है कि यहाँ पे मेरे पास एन एस क्या होगा, वन होगा। यहाँ पे भी मेरे पास एन एस क्या होगा, वन होगा, ठीक है। तो बेसिकली इस कॉन्फ़िगरेशन में हमें ये देखना है कि एन एस में वन कब होगा, एन एस में जीरो कब होगा और एन एस में टू कब होगा, ठीक है। रही जीरो की बात, तो मैं जीरो को सबसे पहले ही जो है वो मैंने आपको बताया कि पैलेडियम के केस में मेरे को क्या बनेगा, जीरो मिलेगा, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, अब एन एस वाले आपने टॉप पे दो एलिमेंट पहचान लिए। अब सबसे पहले आप क्या काम करें, कॉपर वाली जो आपके पास ग्रुप है इसको जो है वो इस तरीके से जो है वो आप इसको आगे एक्सटेंड कर दें। तो कॉपर, सिल्वर और गोल्ड में इन तीनों में आपको एन एस वन मिलेगा, चाहे वो फोर एस वन है, फाइव एस वन है या सिक्स एस वन है। इसमें आप हमेशा एस में एक इलेक्ट्रॉन रखोगे और रेस्ट इलेक्ट्रॉन डी में जंप कराओगे, ठीक है। उसके बाद देखो आपने क्रोमियम में सिमिलरली एन एस वन लिखा, आप एक एलिमेंट मोलिब्डेनम को भी इसमें इंक्लूड करोगे, लेकिन इसमें टंगस्टन नहीं आएगा, ठीक है। जैसे हमने इसको एक्सटेंड किया तीन तक, हम इसको मोलिब्डेनम तक एक्सटेंड करेंगे, मतलब मोलिब्डेनम में भी एन एस वन होगा, ठीक है। सिमिलरली जो एलिमेंट हम डाउन द ग्रुप नहीं जाएँगे, लेकिन हम इस तरफ मूव करेंगे तो नायोबियम में भी एक्सेप्शनल कॉन्फ़िगरेशन आएगी, इसमें भी एन एस वन होगा। तो जो भी रेड बॉक्सेस बनेंगे उसमें एन एस वन ही आएगा, ठीक है। तो अब क्या होता है कि इस ग्रुप के साथ जो एलिमेंट है पीडी, इसमें एन एस जीरो होता है। इस ग्रुप के साथ जो एलिमेंट टेक्नीशियम होता है इसकी कॉन्फ़िगरेशन नॉर्मल होती है, तो मैं इसको छोड़ रहा हूं। अब मुझे इस ग्रुप से यहां तक पहुंचना है, इस ग्रुप से मैं यहां तक पहुंचूँगा, केयरफुली सुने, इस ग्रुप से मुझे यहां तक पहुंचना है तो मैं टेक्नीशियम को छोड़ रहा हूं, मैं इन दो एलिमेंट को भी ले लिया मैंने साथ, इनमें भी मेरे पास कॉन्फ़िगरेशन जो है वो एन एस वन होगी, ठीक है, एक्सेप्शनल होगी। देखिए मैं इसमें एन एस वन के बारे में बता रहा हूँ, रेस्ट तो सिंपल है, ठीक है, रेस्ट तो वैसे ही आएगी जैसे अहबाउ अकॉर्डिंग के रूल के अकॉर्डिंग जो है वो मेरे पास जो है फिलिंग होती है, ठीक है। तो इसके बाद अब देखो, अब मैं पैलेडियम के थ्रू जा नहीं सकता इस सीरीज पे, तो मैं क्या करूंगा, निकल की नॉर्मल होती है तो एक ही रास्ता है कि मैं प्लेटिनम के थ्रू इस ग्रुप तक पहुंचूं, यहां से यहां तक, ठीक है। तो मैंने टेक्नीशियम को नहीं जो है वो रेड करना है, मैंने प्लेटिनम को किया। तो ये जो एलिमेंट्स आपके पास बॉक्स में दिख रहे हैं, ठीक है, इवन आप इसको नीचे तक एक्सटेंड कर दो, ठीक है, इसकी भी एक्सेप्शनल कॉन्फ़िगरेशन होती है एन एस वन, ठीक है। तो मेरे पास ये जो आपके पास एलिमेंट बॉक्स में दिख रहे हैं इनकी कॉन्फ़िगरेशन एन एस वन होती है। पी डी को मैंने बॉक्स रेड नहीं किया, फिर भी इसका बॉक्स बनाया, लेकिन इसमें कॉन्फ़िगरेशन कैसी होती है, एन एस ज़ीरो मिलेगी, ठीक है। इसमें कौन सी मिलेगी, एन एस वन मिलेगी, इन तीनों में एन एस वन, इस पूरी में एन एस वन, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको याद रखें कि कैसे जो है वो ये block बनाएँगे, ठीक है। अगर फिर भी मैं इसको मिला देता हूं, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है, तो ये एक देखो चाबी की तरह स्ट्रक्चर बन रहा है, जैसे की होती है, ठीक है। तो आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं, लेकिन टेक्नीशियम इसमें नॉर्मल है और पैलाडियम इसमें एन एस जीरो है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको मेमोराइज करें, ठीक है, कि कहाँ पे मुझे एन एस वन मिलेगा, रेस्ट केस में मेरे पास जो है वो एन एस टू ही मिलेगा मुझे, ठीक है। और एन एस जीरो का तो आपको पता है पैलाडियम में एक्सेप्शनली आपने याद रखना है कि इसमें जो आपके पास डी एस ऑर्बिटल होगा वो आपके पास क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। तो अब आते हैं हम कॉन्फ़िगरेशन पे, ठीक है। कॉन्फ़िगरेशन पे जो है यही मैंने नोट्स में जो है वो बनाया हुआ है, इसको आप ऐसे भी फेयर कर सकते हैं, ठीक है। देखो ये की की तरह, ये जो रेड किया हुआ है ये एन एस वन, ये भी एन एस वन, ये मेरे पास एन एस जीरो होता है पैलाडियम, इससे मैं यहाँ जंप किया, देखो ये रेड है प्लेटिनम, ये एन एस वन है, ये भी मेरे पास जो है कॉपर वाली सीरीज में ये सारे मेरे पास एन एस वन है, बाकी रेस्ट सेम है मेरे पास, ठीक है। ये रेड वाला एन एस वन और रेस्ट जो है वो ये वाला, ये जो मैंने सर्कल किया हुआ था ये एन एस जीरो, ये यही सर्कल किया था मैंने, ठीक है, N S zero, remaining are normal, ठीक है। तो अब बारी आती है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की कि कैसे जो है वो आप इसको जो है वो लिखोगे। तो मैंने यहाँ पे लिखा है, देखो write the electronic configuration of first transition series. तो आपको मालूम होना चाहिए फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज के लिए जो पीरियड नंबर होता है वो N is equal to four होता है, ठीक है। फोर होता है तो एन की वैल्यू ऑटोमेटिकली फोर फिक्स हो गई। ये सीरीज होती है स्कैंडियम से लेके जिंक तक होती है, ट्वेंटी वन से थर्टी तक। इसमें फिलिंग किसकी होगी, थ्री डी की होगी। लास्ट इलेक्ट्रॉन किसमें एंटर करेगा, थ्री डी में एंटर करेगा, ठीक है। तो अगर आपको आ, फिर भी मैं बोलता हूँ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन रिवाइज करने से पहले अफबाउ प्रिंसिपल जरूर पढ़ लें कि फिलिंग जो है वो ऑर्बिटल की कैसे होती है, बोहर रूल क्या होता है, एन प्लस एल रूल क्या होता है। वहाँ पे फोर एस की फिलिंग जो होती है पहले होती है एज कंपेयर थ्री डी से, क्योंकि एन प्लस वन इसमें रूल लगता है। तो एनर्जी बिफोर फिलिंग जो होती है वो आपके पास फोर एस की पहले फिलिंग होगी और आपके पास जो है वो थ्री डी की बाद में होगी, ठीक है। उसके बाद जो है मैंने इसी को जो है वो इसका atomic number Z is equal to इनका अटोमिक नंबर लिखा हुआ है, इसको मैंने स्टार से लिखा हुआ है दोनों को क्योंकि एक्सेप्शनल है। इसमें देखो आपको फोर एस वन मिलेगा, फोर एस वन मिलेगा, ये मैं आपसे डिस्कस कर चुका हूँ कि कॉपर और क्रोमियम में मुझे मुझे बस ये देखना है कि किसमें वन होगी, ठीक है। और इसका इलेक्ट्रॉन जो होगा मैं किसमें जंप करा दूंगा, थ्री डी में। इसका इलेक्ट्रॉन मैं किसमें जंप करवा दूंगा, थ्री डी में जंप करवा दूंगा, ठीक है। तो ये जो है वो आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। इसको आप एक बार बुक से भी देखें, ट्राई करें, बहुत सिंपल है, ठीक है। तो ये जो है वो आपको याद रखना है, ठीक है। तो एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी होती है कॉपर एंड क्रोमियम की, क्यों होती है, it can be explained on the basis of symmetry as well as larger exchange energy, ठीक है। तो उनके पास जो है वो इसी वजह से जो है इसकी एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी जो है वो एक्सप्लेन की जाती है on the basis of symmetry and larger exchange energy, ठीक है।
सेकंड सीरीज पे मैं आता हूँ, ठीक है। तो जो सेकंड सीरीज होती है वो फोर डी की फीलिंग इसमें होगी। ये बिलोंग करता है पीरियड नंबर फिफ्थ को, तो एन की वैल्यू पाँच है तो एन माइनस वन डी जो है वो फोर डी हो जाएगा। ये स्टार्ट होती है यट्रियम से और ख़त्म होती है कैडमियम फोर्टी एट तक, ठीक है। तो जितनी भी ट्रांजिशन सीरीज हैं उसमें से यही सीरीज ऐसी है जो मेरे पास सेकंड ट्रांजिशन सीरीज है या जो पीरियड नंबर फिफ्थ को बिलोंग करती है, इसमें मैक्सिमम जो है वो एक्सेप्शंस होती हैं, ठीक है। तो इसको कैसे याद रखेंगे, इसके लिए भी मैं आपको जो है वो तरीका बताता हूँ, ठीक है। इसको कैसे आपने सिंपल तरीके से जो है वो याद रखना है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, यट्रियम से लेके जो है वो कैडमियम तक इस तरीके से जो है वो एलिमेंट्स लिख लें, ठीक है। तो अब क्या होगा, देखो यट्रियम का एटॉमिक नंबर होता है थर्टी नाइन और इसकी जो फीलिंग होती है वो इस तरीके से होती है, ये मैंने डिटेल में लिखी है, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three P के बाद थ्री डी आता है, लेकिन मैं एनर्जी के हिसाब से लिखा four S two, three D ten, फिर फोर पी की फीलिंग होगी four P six, five S two and four D one, last electron D में जाएगा, ठीक है। लेकिन मैं ये जो मेरे पास एलिमेंट है यहाँ से लेके यहाँ तक, ये जो मैंने सर्कल की है ये एलिमेंट्स, ये टोटल, सॉरी ये जो टोटल इलेक्ट्रॉन है, एलिमेंट नहीं, ये तो टोटल इलेक्ट्रॉन है थर्टी सिक्स है। ये क्रिप्टॉन, इसको मैं इस, इसके जो पीछे वाले जो नोबल गैस होगी मैं उससे इसको रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, ठीक है। क्रिप्टॉन, क्रिप्टॉन का मतलब मेरे पास हो गया थर्टी सिक्स, ठीक है, थर्टी सिक्स इसका जो है वो इसमें इलेक्ट्रॉन है। तो दो मेरे उसके बाद गए थर्टी एट फाइव एस में, और लास्ट मेरा इलेक्ट्रॉन गया, बताओ किसमें गया, पेनल्टीमेट शेल में गया, ठीक है। तो देखो, देखो ये इंटरनल अरेंजमेंट होता है इलेक्ट्रॉन्स का, इलेक्ट्रॉन कैसे फिल होंगे वो ऑफबाउ ने बताया था, ठीक है। तो पहले फाइव एस भरेगा फिर फोर डी भरेगा, ठीक है। तो ये मेरे पास जो है वो एक ट्रेंड अब बनेगा, ठीक है। जिरकोनियम में अगला इलेक्ट्रॉन डी में जाएगा, फोर डी टू। अब ये एक्सपेक्ट कर रहा हूं मैं कि वही अगला इलेक्ट्रॉन डी में जाता, four D three, four D four, four D five, four D six, ठीक है, four D seven, four D eight, four D nine, four D ten. लेकिन आपको पता है ये मैंने सर्कल किए हुए ऑलरेडी, ये मुझे कहाँ से पता चला, ये मुझे यहाँ से पता चला, ठीक है, कि मेरे पास जो है कौन से एलिमेंट्स जो है, देखो नायोबियम, मोलिब्डेनम, रुथीनियम, रोडियम और मेरे पास सिल्वर। इनको मैंने पहले ही जो है वो रेड से जो है वो कलर किया, हालांकि मैंने पैलेडियम को भी कर दिया, इस पर डबल स्टार लगा दिया, इसको मैं पहले ही बाहर करूंगा क्योंकि मुझे पता है कि इसमें फाइव एस क्या मिलेगा मेरे को, जीरो मिलेगा, ठीक है। तो देखो मैं नायोबियम पे आ जाता हूँ, मिलनी मेरे को ये कॉन्फ़िगरेशन चाहिए थी सीक्वेंस में, लेकिन मैं फाइव एस टू नहीं लिख सकता, मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, फाइव एस वन लिखूंगा। तो फाइव एस टू होना चाहिए था, लेकिन फाइव एस टू से मुझे फाइव एस वन करना, तो उसका इलेक्ट्रॉन मैं जंप कराऊंगा फोर डी में, तो मुझे मिलेगी configuration four D four five S one. तो ये कॉन्फ़िगरेशन जो है वो सही है। उसके बाद मॉलिब्डेनम में भी सेम ट्रू होनी फोर डी फोर चाहिए थी, फाइव एस टू है, लेकिन इसका मुझे फाइव एस वन चाहिए, तो इसको भी यहाँ जंप कराऊंगा तो एग्जैक्ट कॉन्फ़िगरेशन मेरे पास आएगी four D five five S one. Similarly true for ruthenium and rhodium, ठीक है।
फाइव एस से जंप करा दो, सेवन और एट मिल जाएगा। प्लाडियम में क्या होगा, मेरे को फाइव एस कहीं भी इलेक्ट्रॉन चाहिए, दोनों जंप करा दो, फोर डी टेन मिलेगा मिलेगा और फाइव एस ज़ीरो मिलेगा। ये पूछते भी हैं आपसे कई बार, ठीक है। सिल्वर आप ऑटोमेटिकली पता है, जैसे आपके पास कॉपर की होती है, कॉपर सिल्वर गोल्ड तीनों की एक जैसी आती है, फाइव एस टू इसको जंप कराओ, four D ten five S one मिलेगा। और कैडमियम में तो आपको पता ही है, ठीक है। तो इस तरीके से आप मेमोराइज करें, इस तरीके से आप कॉन्फ़िगरेशन को जो है वो याद रखें। यहाँ वाली ये एक्सपेक्ट था लेकिन एक्सपेक्टेड थी, लेकिन ये वाली जो है वो ट्रू ट्रू है, ठीक है। इसी को मैंने यहाँ पे जो है वो एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। तो ये आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है। इसी तरीके से आप इसको नोट्स में लिखें, रिवाइज करें, ये बहुत सिंपल है, ठीक है। तो डबल स्टार मैंने लगाया हुआ है कि कहाँ कहाँ पे जो है वो आपको, कहाँ कहाँ आपको एक्सेप्शन मिलेगी। सिमिलरली थर्ड ट्रांजिशन सीरीज में अगर मैं आता हूँ तो थर्ड ट्रांजिशन सीरीज में मैंने इस तरीके से इसको लिख लिया, ठीक है, लेंथेनम, हॉफिनियम, टेंटेलम, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, लेंथेनम 57 होता है और हॉफिनियम 72 होता है। बीच वाले कहाँ गए, वो एफ ब्लॉक में गए, वो बाद में डिस्कस करूंगा। 73, 74, so on up to mercury 80, ठीक है। तो आपको पता है कि इस केस में थर्ड ट्रांजिशन सीरीज में जो है वो बहुत कम एक्सेप्शंस होती हैं और आपको वो मिलेंगी प्लेटिनम और गोल्ड के ऊपर, ठीक है। तो गोल्ड का तो मैंने आपको पहले बता दिया कि जैसे कॉपर सिल्वर गोल्ड होता है वैसे ही आपको सिक्स एस वन मिलेगा और फाइव डी टेन भर जाएगा। सिर्फ प्लेटिनम के केस में आपको ये ध्यान रखना है कि इस केस में मुझे वन चाहिए तो इसका एक इलेक्ट्रॉन इसमें जंप कर जाएगा। यहाँ फाइव आना क्या था, यहाँ पे फाइव डी एट और सिक्स एस टू, लेकिन यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन मैंने जंप करा दिया तो एट की जगह क्या बन गया, ये फाइव डी नाइन बन गया, ठीक है। तो एक और इसमें जो है वो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपके पास इसमें जो है वही लेंथेनम से लेके शुरू होती है मरकरी तक, 57 से लेके 80 तक। The elements from cerium to lutetium are not included. क्यों? क्योंकि वो कहाँ फॉल करते हैं, उसमें फीलिंग फोर एफ की होती है तो वो किसमें चले जाएंगे, एफ ऑर्बिटल में चले जाएंगे, ठीक है। तो ये जो है वो आप हमारा कंप्लीट हुआ थर्ड ट्रांजिशन सीरीज का। सिमिलरली मेरे पास फोर्थ ट्रांजिशन सीरीज आती है, वो एक्टिनियम से लेके जो है वो 112 जो मेरे पास एलिमेंट है, अभी इसका हमने नाम जो है वो इस तरीके से आईयूपीएसी ने लिखा हुआ है U N U N B, ठीक है। तो ये चेक कर लेना एक बार, ठीक है, कि आपके पास जो है ये नाम जो है वो उसका सही है यू एन बी, ठीक है, मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो फोर्थ ट्रांजिशन सीरीज में आपको पता है कि इसमें एन की वैल्यू कितनी होगी, सेवन होगी। एन की वैल्यू सेवन होगी तो ऑटोमेटिकली सिक्स डी आ जाएगा, ठीक है। तो एक्टिनियम की मैंने कॉन्फ़िगरेशन लिखी radon five F zero six D one seven S two, ठीक है। तो इसमें जो है वो इलेक्ट्रॉन एंटर किया सिक्स डी में, जिसकी वजह से d-block में फॉल किया, ठीक है। डिटेल डिस्कशन करूंगा लेंथेनम और लेंथेनाइड्स और एक्टिनाइड्स की, इन दोनों एलिमेंट्स की। उसके बाद आता है मेरे पास रदरफोर्डियम। तो रदरफोर्डियम से जो पीछे वाला जो मेरे पास नोबल गैस होती है वो होती है रेडॉन, 86 इसका होता है, ठीक है। तो 86 इसका होता है, तो उसके बाद जो इलेक्ट्रॉन जाएंगे वो जाएंगे सेवन एस में, सेवन एस टू, फिर आएंगे फाइव एफ में, फोर्टीन में, फिर आएंगे मेरे पास सिक्स डी में, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, इसमें एंटी पेनल्टीमेट पहले भर चुका होता है, फिर पेनल्टीमेट भरा जाएगा, ठीक है। तो वो आप मेरे पास कौन से सिक्स डी इसमें टू आ जाएगा।
जो एलिमेंट्स होंगे 89 और 104 के बीच में वो जाएँगे मेरे पास किसमें, 90 टू 103 तक ये जाएँगे एक्टिनाइड सीरीज में, ठीक है। तो इनकी कॉन्फ़िगरेशन जो है वो आप इस तरीके से याद रख सकते हो, इसमें कोई ज़्यादा एक्सेप्शन नहीं है। इसमें आपको Z is equal to 111 पे एक्सेप्शन याद रखनी है, ये वाली, ठीक है, seven S one six D ten, क्योंकि ये कॉपर वाली सीरीज है, कॉपर सिल्वर गोल्ड, ठीक है, और आपके पास ये एलिमेंट आता है रोटेंजियम, ठीक है, सिक्स डी टेन और सेवन एस वन, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको याद रखें, ठीक है। और एक और मैं थोड़ा सा आपको जो है वो एक पॉइंट बता देता हूँ। ये Z is equal to 112 पे खत्म होती है फोर ट्रांजिशन सीरीज, ये सारे के सारे जो है वो सिंथेटिक एलिमेंट है, रेडियो एक्टिव है, ठीक है। तो ये 112 पे खत्म होती है। अब 112 के बाद जो एलिमेंट होते हैं Z is equal to 113 से लेकर 118 तक ये p-block में लाई करते हैं, ठीक है। आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है कि Z is equal to 118 element है, to which block it will go, ठीक है। तो आपको 112 तक अगर याद है कि 112 तक जो है वो मेरे पास जो है वो d-block में लाई करता है, तो अगले जो छह इलेक्ट्रॉन होंगे वो पी में भर जाएँगे, क्योंकि पी ऑर्बिटल, पी सबशेल में तीन ऑर्बिटल होते हैं, तीन ऑर्बिटल में छह इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। तो 113 से 118 p-block में जाएँगे और उसके बाद दोबारा एस की फीलिंग होती है, ठीक है। ये कौन से ऑर्बिटल में जाएँगे, सेवन पी में जाएँगे, तो सेवन, सेवन पी की फीलिंग होती है इसके बाद five F fourteen, six D ten, seven S two, तो उसके बाद सेवन पी भरा जाएगा, seven P one two six, ठीक है। अच्छा, फिर Z is equal to एक सौ उन्नीस अगर आ जाए तो ये किसको बिलोंग करेगा, तो जो नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन जाएगा वो जाएगा एट एस में, किसमें जाएगा, एट एस में जाएगा, ठीक है। तो एट एस में दो इलेक्ट्रॉन आएँगे तो 119 और 120 में फिलिंग किसकी होगी, एस सबशेल की होगी। तो कौन से ब्लॉक को जाएगा ये, कौन से ब्लॉक को जाएगा ये बताओ, s-block को जाएगा। ये क्वेश्चन पूछे गए हैं बड़ी बार कॉम्पिटिटिव में, Z is equal to one, one nineteen, one twenty, ठीक है। बट एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात इसमें ये है कि जैसे मान लो 121 एलिमेंट है, अगर इसकी डिस्कवरी होती है तो ये किसको जाएगा, क्योंकि 121 एलिमेंट आने के लिए हमें फिलिंग किसकी करनी पड़ेगी, फाइव जी की फिलिंग करनी पड़ेगी। और अभी तक हमने ब्लॉक्स बनाए हैं S P D F, G नहीं हमने बनाया हुआ। तो आई एम ईगरली वेटिंग, मैंने ये लिखा भी है, I am eagerly waiting for the element to be discovery of 121। ये किसको कहाँ फिट करेंगे, ठीक है। अगर रूल के हिसाब से देखेंगे तो ये जी ब्लॉक में जाएगा, जो कि अभी तक हमने डिसाइड नहीं किया हुआ है, ठीक है। तो ये था हमारा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का पूरा, ठीक है, आउटलुक कि कैसे जो है वो हम इसको याद रखेंगे। I hope आपने सबने जो है वो अच्छे से अंडरस्टैंड किया होगा, ठीक है। तो कोशिश करें आप इसको, ठीक है, अपनी कॉपी पे प्रैक्टिस करें, लिख लिख के इसको जो है वो स्ट्रांग बनाएँ, याद रखें, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है वो मैं यहाँ पे आपसे पूछ रहा हूँ, आंसर भी इसका आपके सामने ही है कि how many total transition series are there, 1 2 3 4, ठीक है। तो ऑटोमेटिकली हमारे पास कितनी टोटल ट्रांजिशन सीरीज होती है, 4 होती हैं। पढ़ते कितने हैं मैक्सिमम, 3 पढ़ते हैं, ठीक है। फोर्थ रेडियो एक्टिव होती है इसलिए, लेकिन बच्चा कंफ्यूज करता है कि 3 होती है, वो 3 पर टिक लगा के आ जाता है, ठीक है। एक और क्वेश्चन मैंने यहाँ एनसीईआरटी से लिया है कि on what basis you can say that scandium and copper are transition element but not zinc.
भाई स्कैंडियम और कॉपर को ट्रांजिशन एलिमेंट क्यों बोला जाता है और जिंक को क्यों नहीं बोला जाता, ये भी आपने कर लिया। जिंक को इसलिए नहीं बोला जाता क्योंकि उसमें पार्शियली फिल्ड डी ऑर्बिटल नहीं होता, ना तो एलिमेंटल फॉर्म में ना तो कंबाइंड फॉर्म में, बल्कि हमें स्कैंडियम में पार्शियली फिल्ड डी ऑर्बिटल मिल जाता है, ठीक है। एक और क्वेश्चन ये आपको, ठीक है, बीएससी में भी बार बार पूछा जाता है, iron is a transition element but sodium is not, explain. तो आपको सोचना है पहले कि लिखना क्या है, पूछ क्या रहा है, iron is a transition element but sodium is not. भाई iron is a transition element क्यों? क्योंकि उसमें पार्शियली फिल्ड डी ऑर्बिटल है ऑटोमेटिकली, सोडियम में डी की फिलिंग नहीं होती तो ये ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है, ठीक है ना। और transition elements are d block, तो आपके पास सोडियम हो ही नहीं सकता। सोडियम में फिलिंग किसकी होती है, लास्ट इलेक्ट्रॉन किसमें एंटर करता है, एस में, तो इट इज s-block, ठीक है। तो इस तरीके से जो है वो आप इसको याद रखेंगे कि कैसे जो है वो आपके पास आएगा, ठीक है। एक थोड़ा सा छोटा सा आपको मैं होमवर्क दे रहा हूँ, आपने क्या करना है कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखनी है। Write the electronic configuration for the following ions, nickel two positive, palladium two positive, palladium four positive, platinum two positive, platinum four positive, molybdenum, palladium, gold, copper three positive, H G two positive और रुथीनियम थ्री पॉजिटिव। पहले इनकी नॉर्मल कॉन्फ़िगरेशन लिखें, फिर इलेक्ट्रॉन जो है वो रिमूव करके के बाद जो है वो उनकी कॉन्फ़िगरेशन लिखनी है, ठीक है। जैसे मैंने आपको पहले बताई कि, ठीक है, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल बता देता हूँ, जैसे निकल टू पॉजिटिव है, ठीक है, तो निकल टू पॉजिटिव के केस में आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको निकल, इसका एटॉमिक नंबर लिखना है। निकल का एटॉमिक नंबर होता है ट्वेंटी एट, तो निकल की जो कॉन्फ़िगरेशन आएगी वो मेरे पास आ जाएगी argon three d eight four s two, ठीक है। तो निकल टू पॉजिटिव का मतलब क्या है कि अब मेरे, मेरे को इलेक्ट्रॉन रिमूव करने हैं, ठीक है। तो जब इलेक्ट्रॉन को रिमूव किया जाता है तो सबसे पहले एस से जानते हैं इलेक्ट्रॉन, ठीक है, एस सबशेल से, तो दो निकल गए, एस से निकल गए, तो मेरे पास ये आ जाएगा आर्गन थ्री डी एट, और फोर एस जीरो है तो उसको लिखने की जरूरत नहीं है, argon three d eight four s zero, ठीक है। तो सिमिलरली आप palladium two positive, palladium four positive, platinum two positive, platinum four positive, molybdenum, palladium, ठीक है, gold, copper three positive, H G two positive, ruthenium three positive की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखें, प्रैक्टिस करें, ठीक है। और इसकी जो इमेज है, ठीक है, वो आप मेरे को सेंड भी करें, ठीक है, इनकी कॉन्फ़िगरेशन लिख के, ठीक है। तो इतना जो है वो आप पढ़ें, रिवाइज करें, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को टिप्स पे करें, बिकॉज विदाउट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप d-block elements पे कमांड नहीं कर सकते। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, ये आपका बेसिक है जो बेस तैयार करेगा पूरी की पूरी प्रॉपर्टीज के लिए, ठीक है। तो आप जो है वो, मेरी आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि आप इसको टिप्स पे रखें कॉन्फ़िगरेशन को और इनके एटॉमिक नंबर को और इस पूरी तीनों सीरीज को, एटलीस्ट तीन को जो है वो आपको याद करना है, ठीक है। Thank you students.